लालू प्रसात यादव के बड़े बेटें तेजप्रताब यादव एक बार फिर सुर्ख्यों में है जिहां उत्रप्रदेश के वराणसी में उनके साथ दुर्वेभार और सुरक्षा में सेंध का मामला सामने आया है आरोप है कि केंट इलाखे में इस्तितेक होटल के मैनेजर ने तेजप्रताब यादव का ना केवल उनकी अनुमती के बगैर कमरा खोला बलकि बगल के कमरे में ठहरे सुरक्षा कर्मी और सहयक लोगों का समान निकाल कर रिसेप्शन पर रख दिया इस घटना की वज़ा से देर रात में मंत्री तेजप्रताब यादव को होटल छोड़ना पड़ा जिसके बाद उनके नीजी सहयक ने इसकी शिकायस सम्बंधित थाने में दी वहीं अब इस पर पुलिस का बयान आया है यह जानकारी करने पर ग्यात हुआ है कि थाना सिगराथ छेत्र में एक नया होटल है जो अभी कुछ महिने पहले खोड़ा है इसके दिया उनके एक तेजप्रताब के करीबी व्यक्ति के द्वारा छह तारीख के लिए एद दिन के लिए होटल बुक कराया गया था और होटल मालिक कोई भी नहीं पता था कि जो आदमी है ये कौन है मंत्री है या क्या है कहां के है और दूसरे दिन जब इन है वोटल खाली करने का समय था प्री बुकिंग के आधार पर तो ये दरसन करने चले गए थे इनका एक अटेंडेंट वहां मौजूद था होटल वा तो आने के बाद इन्हों ने एक शिकायत पुलिस को दी है प्रास्ना पत्र दिया है जिसकी जास की आ रही है फिलाल ये मामला पुलिस के संग्यान में है जहां उचित कारवाई की जा रही है वी रिपोर्ट पीटिज न्यूज यूपी